हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। तो दोस्तों यहाँ पर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने इस वर्ष की पहली विज्ञापन जारी कर दी है। जी हाँ दोस्तों, झारखंड niyojan niti रद्द होने के बाद ये पहली विज्ञापन जारी की गई है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से। और ये जो विज्ञापन जारी की गई है वो झारखंड प्रयोगशाला सहायक यानी कि JSSC LAB ASSISTANT की ये विज्ञापन यहाँ पर पहली विज्ञापन प्रकाशित कर दी गई है। यानी कि अब विज्ञापन जारी होने का प्रक्रिया सिलसिला शुरू हो गया है दोस्तों। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर इस वीडियो में पूरे डिटेल्स में इस विज्ञापन को देखने वाले हैं कि आखिर जो नई niyojan niti थी आ, के आधार पर ये विज्ञापन प्रकाशित किया गया है, तो इसमें क्या-क्या प्रावधान किया गया है, क्या-क्या बदलाव किया गया है, कुल सीटों की संख्या कितनी है, एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, और सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे। तो दोस्तों अगर आप J L Jharkhand live channel में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन जो बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों चलिए हम लोग यहाँ पर इस विज्ञापन को अब डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 JLACE 2023 इस विज्ञापन का नाम रखा गया है, क्योंकि फिर से ये विज्ञापन संशोधित होकर के यहाँ पर प्रकाशित की गई है। इसमें क्या मेंशन किया गया है वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड सरकार के पत्रांक संख्या 1607 के अनुसार यहाँ पर देख लीजिए, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग माध्यमिक शिक्षा निदेशालय झारखंड रांची के अंतर्गत प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र, प्रयोगशाला सहायक रसायन शास्त्र, प्रयोगशाला सहायक और जीव विज्ञान के पदों को संसूचित रिक्तियों के विरुद्ध नियुक्ति के लिए भारत के नागरिकों से विहित प्रपत्र में झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। उम्मीदवार विवरणिका के विभिन्न कंडिकाओं में विहित शैक्षणिक योग्यता तथा निर्धारित आयु सीमा के अंतर्गत आवेदन दे सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन आयोग के website W W dot J S S C dot nic dot in पर यहाँ पर लॉगिन करके समर्पित कर सकते हैं, यानी कि फॉर्म भर सकते हैं। तो यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ठीक है, ये तीन सब्जेक्ट के लिए यहाँ पर जो है वो प्रयोगशाला सहायक की वैकेंसी यहाँ पर जारी कर दी है, जिसे आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर यहाँ पर झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की जो J S S C dot nic dot in पर है वहाँ पर जाकर लॉगिन कर सकते हैं। परीक्षा शुल्क जो यहाँ पर रहने वाला है वो सौ रुपये रहेगा, ठीक है, यानी कि यहाँ पर जो जनरल और ओबीसी के अभ्यर्थी होंगे उनको यहाँ पर सौ रुपये भुगतान करने होंगे। परीक्षा शुल्क में छूट झारखंड राज्य के अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा शुल्क पचास रुपये यहाँ पर लगेगा। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग झारखंड रांची के पत्रांक संख्या के अनुसार 8559 के अनुसार यहाँ पर झारखंड राज्य में जो 40% अथवा इससे अधिक निःशक्तता है दिव्यांग अभ्यर्थियों को परीक्षा में शुल्क जो है यहाँ पर छूट वो अनुमान्य है, ठीक है, यानी कि उनको जो है वो जिनका भी निःशक्तता या डिसेबिलिटी जो है वो 40% से ज़्यादा है तो उनको यहाँ पर फी जो है वो नहीं भुगतान करना होगा। झारखंड राज्य के स्थानीय निवासी अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति कोटि से इतर कोटि के अभ्यर्थियों द्वारा रियायती दर पर परीक्षा शुल्क भरे जाने की स्थिति में उनके आवेदन पत्र को रद्द करते हुए उनकी अभ्यर्थिता समाप्त कर दी जा सकती है। बिना परीक्षा शुल्क भुगतान किए आवेदन पत्र स्वीकार नहीं होंगे और वे रद्द किए जा सकेंगे और परीक्षा शुल्क अतिप्रदेय यानी कि यहाँ पर जो है वो अप्रतिदेय यानी कि नॉन रिफंडेबल होगा, यानी कि एक बार आप पेमेंट कर देते हैं तो फिर रिफंड यहाँ पर नहीं किया जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर मेंशन किया गया है इंपॉर्टेंट नो, यहाँ पर आप नोट डाउन कर सकते हैं या ध्यान रख सकते हैं यहाँ पर कि जो वर्ष 2022 में ये विज्ञापन प्रकाशित हुई थी उन अभ्यर्थियों को क्या फिर से पेमेंट करना होगा या फिर नहीं करना है, तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। झारखंड प्रयोगशाला सहायक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 में सम्मिलित जिनके द्वारा आवेदन समर्पित करने की प्रक्रिया को पूर्ण किया गया था, वैसे आवेदकों को इस विज्ञापन की शर्तों यथा शैक्षणिक योग्यता, निर्धारित आयु सीमा तथा अन्य अर्हताओं के अंतर्गत पुनः आवेदन देना होगा, किंतु इसके लिए उन्हें भुगतान जो है परीक्षा शुल्क भुगतान नहीं करना होगा, ठीक है। यानी कि फॉर्म तो फिर से भरना होगा लेकिन आपको यहाँ पर फिर से पेमेंट नहीं करना है, भुगतान नहीं करना है। उन आवेदकों को नए आवेदन पत्र में पूर्व समर्पित आवेदन का निबंधन संख्या, रजिस्ट्रेशन नंबर एवं जन्म तिथि दर्ज करना अनिवार्य होगा और नए आवेदन पत्र में पूर्व समर्पित आवेदन का निबंधन संख्या, रजिस्ट्रेशन नंबर एवं जन्म तिथि दर्ज नहीं करने पर परीक्षा शुल्क में छूट अनुमान्य नहीं होगा। तो जो भी पुराने अभ्यर्थी हैं जो फॉर्म एक बार भर चुके थे, जो पिछली बार आई थी, तो वैसे अभ्यर्थियों को यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर आपको उपलब्ध कराना होगा, डेट ऑफ बर्थ आपको उपलब्ध कराना होगा और यदि आप नहीं उपलब्ध कराते हैं तो फिर यहाँ पर आपको पेमेंट करना होगा, कोई छूट नहीं दी जाएगी, ठीक है। और रिक्तियों का विवरण चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, कुल पदों की संख्या जो है वो कितनी यहाँ पर है। तो प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र के लिए, फिजिक्स के लिए यहाँ पर देख लीजिए कुल सीटों की संख्या जो है वो 230 है। कैटेगरी वाइज यहाँ पर सीटों की संख्या देख सकते हैं आप। और उसी तरह से यहाँ पर केमिस्ट्री में यानी कि रसायन शास्त्र में भी यहाँ पर कुल सीटों की संख्या जो है वो 230 है। और इसी तरह से यहाँ पर जीव विज्ञान, ठीक है, जीव विज्ञान के लिए भी यहाँ पर कुल सीटों की संख्या जो है वो 230 है, यानी कि सभी को जोड़ दीजिएगा तो 690 पोस्ट है यहाँ पर टोटल, ठीक है, 690 पदों के लिए यहाँ पर यह विज्ञापन जारी किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए, कोटिवार रिक्तियों की संख्या अधियाची विभाग के अनुरोध के आलोक में संशोधित की जा सकती है, यहाँ पर ये मेंशन किया गया है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया है कि परीक्षा के लिए आवेदन देने के पूर्व अभ्यर्थी यह सुनिश्चित हो लें कि वे विज्ञापित पद की पात्रता के विषय पर प्रकाशित सभी शर्तों को पूरा करते हैं। परीक्षा में बैठने की अनुमति पूर्णतः औपबंधिक होगी। परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र निर्गत होना प्रमाणित नहीं करता है कि अभ्यर्थी विज्ञापित पद पर नियुक्ति के लिए चयन हेतु निर्धारित पात्रता पूरी करते हैं, क्योंकि आयोग मुख्य परीक्षा के बाद सफल अभ्यर्थियों के पात्रता से संबंधित प्रमाण पत्रों की जांच करेगा। तो परीक्षा से देने से पूर्व अभ्यर्थी यहाँ पर आ, सुनिश्चित हो लें कि जो विज्ञापन यहाँ पर जारी हुई है उसकी सभी शर्तों को पूरा करते हैं और परीक्षा में यहाँ पर बैठने की अनुमति जो है वो दी जाएगी, लेकिन वो औपबंधिक होगी, वो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर सभी जो सफल अभ्यर्थी होंगे उनके सभी प्रमाण पत्र या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर जो है सैलरी संबंधित ग्रेड पे लेवल यहाँ पर मेंशन किया गया है और शैक्षणिक योग्यता क्या रहने वाला है वो भी यहाँ पर देख लीजिए। तो प्रयोगशाला सहायक भौतिक शास्त्र के लिए, प्रयोगशाला सहायक रसायन शास्त्र के लिए सभी के लिए यहाँ पर जो मैट्रिक्स लेवल पे लेवल जो होगा यहाँ पर वो सिक्स होगा और सैलरी रहेगी यहाँ पर पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ के बीच में। और शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो राज्य सरकार या केंद्र सरकार या विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय महाविद्यालय से भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र एवं जीव विज्ञान में से किन्हीं दो विषयों में 50 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक की डिग्री अनिवार्य होगी। ठीक है, तो यहाँ पर क्या मेंशन किया गया है फिर से देख लीजिए एक बार। भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र एवं जीव विज्ञान में किन्हीं दो विषयों में 50 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक की डिग्री अनिवार्य होगी। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं सभी कोटि के निःशक्त अभ्यर्थियों को, आरक्षित जो अभ्यर्थी होंगे उनको कम से कम 45 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक डिग्री यहाँ पर कोई रखा यहाँ पर होना चाहिए। ठीक है, ये यहाँ पर रखा गया है। ठीक है, तो कम से कम यहाँ पर किन्हीं दो विषय में, कि इनमें से किन्हीं दो विषयों में जो है वो यहाँ पर 50 प्रतिशत आपका यहाँ पर अंक होना चाहिए, ये मेंशन यहाँ पर किया गया है, चेंजेस किया गया है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की बात करें यहाँ पर तो देख लीजिए वो उपर्युक्त कंडिका के स्तंभ चार में अंकित किन्हीं दो विषयों में अलग अलग 50 या फिर 45 प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। यानी कि अगर फिजिक्स केमिस्ट्री अगर आपका है तो 50 50 प्रतिशत आपका होना चाहिए, फिजिक्स बायोलॉजी है तो आप यहाँ पर 50 50 होना चाहिए या फिर 45 45 यहाँ पर होना चाहिए। जिसका स्नातक स्तर पर प्रतिष्ठित प्रतिष्ठा अथवा सब्सिडरी के रूप में स्नातक के तीनों वर्षों में अथवा कम से कम दो वर्षों में अध्ययन किया गया हो। ठीक है, तो सब्सिडियरी में भी आपका यहाँ पर होना चाहिए। प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान अंतर्गत प्राणी शास्त्र एवं वनस्पति शास्त्र दोनों विषयों में किसी एक विषय में स्नातक स्तर पर प्रतिष्ठा अथवा सब्सिडियरी के रूप में स्नातक के तीनों वर्षों में अथवा कम से कम दो वर्षों में अध्ययन किया गया हो तथा उसमें अलग अलग पचास या फिर पैंतालीस प्रतिशत अंक के साथ स्नातक की परीक्षा में उत्तीर्णता हो, यहाँ पर जीव विज्ञान में स्नातक माना जाएगा। ठीक है, तो ये जो यहाँ पर प्रयोगशाला सहायक जीव विज्ञान के अंतर्गत प्राणी शास्त्र और वनस्पति शास्त्र है, दोनों विषयों में किसी एक विषय में स्नातक स्तर पर यहाँ पर प्रतिष्ठा अथवा सब्सिडियरी के रूप में आपका सब्जेक्ट होना चाहिए तीनों वर्षों में। ठीक है, कम से कम दो वर्षों में अध्ययन तो यहाँ पर आपका होना ही चाहिए, ये मेंशन किया गया है। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर अभ्यर्थियों को आयोग में आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि तक निर्धारित शैक्षणिक योग्यता में उत्तीर्ण होना यहाँ पर अनिवार्य होगा। अर्थात शैक्षणिक योग्यता के निर्धारण के लिए ऑनलाइन आवेदन देने की अंतिम तिथि को आधार रेफरेंस डेट माना जाएगा। यदि कोई अभ्यर्थी इस तिथि तक निर्धारित शैक्षणिक योग्यता नहीं धारित करते हैं तो वे आवेदन भरने के लिए अयोग्य समझे जाएंगे, यानी कि जो क्वालिफाई कर चुके हैं वही फॉर्म भर सकते हैं, अपियरिंग वाले यहाँ पर फॉर्म नहीं भर सकते हैं। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, अपियरिंग वाले यहाँ पर सपोज लास्ट ईयर जिन्हीं का है तो अगर वो क्वालिफाई नहीं किए हैं, फॉर्म भरने तक उनका यहाँ पर रिजल्ट मार्कशीट वगैरह नहीं आता है, नहीं क्वालिफाई करते हैं तो फॉर्म नहीं भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर खेल कूद कोटे के तहत यहाँ पर जो है वो आरक्षण का यहाँ पर लाभ दिया जाएगा। और ये जो है यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाकर फॉर्म भरना है। और यहाँ पर उम्र सीमा की बात करें, ठीक है, उम्र सीमा जो है यहाँ पर कट ऑफ डेट क्या रहने वाला है वो देख लीजिए। न्यूनतम और अधिकतम की भी हम लोग यहाँ पर देख लेंगे। तो प्रयोगशाला सहायक सभी विषयों के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के लिए यहाँ पर न्यूनतम उम्र की जो गणना की जाएगी एक एक दो हज़ार तेईस को यहाँ पर मिनिमम एज कट ऑफ यहाँ पर माना जाएगा। और अधिकतम उम्र सीमा एक आठ दो हज़ार उन्नीस को यहाँ पर जो है वो ये यहाँ पर गणना किया जाएगा, ठीक है। अधिकतम जो है यहाँ पर वो एक आठ दो हज़ार उन्नीस को यहाँ पर ये अधिकतम उम्र सीमा जो है आपका काउंट किया जाएगा, ठीक है। और उम्र सीमा न्यूनतम जो होना चाहिए आपका वो 21 वर्ष यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। और अधिकतम की बात करें तो अधिकतम इस तिथि को, अधिकतम इस तिथि को आपका 35 वर्ष और यहाँ पर जो आर्थिक रूप से या फिर अनारक्षित जनरल ईडब्ल्यूएस वाले अभ्यर्थियों के लिए 35 वर्ष रखा गया है। ओबीसी वन, ओबीसी टू अभ्यर्थियों के लिए सैंतीस वर्ष रखा है अधिकतम वर्ष। और महिला जो कि अनारक्षित हैं, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के हैं या फिर ओबीसी वन, ओबीसी टू के हैं, उनके लिए अड़तीस वर्ष यहाँ पर रखा गया है। यानी कोई भी महिला एस सी एस टी को छोड़कर अगर यहाँ पर हैं तो उनको अड़तीस, उनका एज जो है वो थर्टी एट ईयर्स यहाँ पर होना चाहिए। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए पुरुष महिला सभी के लिए यहाँ पर अधिकतम उम्र सीमा जो है वो चालीस वर्ष रखी गई है, ठीक है। तो एज कटऑफ यहाँ पर ध्यान रखिएगा, एक आठ दो हज़ार उन्नीस को यहाँ पर अधिकतम उम्र सीमा की यहाँ पर गणना की जा रही है, ठीक है। चलिए आप यहाँ पर देख लीजिए, आयोग द्वारा प्रमाण पत्रों की जांच के क्रम में यहाँ पर जो है वो निःशक्तता संबंधित यानी डिसेबिलिटी संबंधित जो है वो सर्टिफिकेट यहाँ पर देने होंगे। और निःशक्त अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर 40% डिसेबिलिटी का यहाँ पर जो है वो, आ, यहाँ पर आपको जो सर्टिफिकेट है वो उपलब्ध यहाँ पर कराना होगा, ठीक है। और यहाँ पर देख लीजिए, और इसके बाद क्या मेंशन किया गया है, यहाँ पर डेट भी मेंशन किया गया है, वो भी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो आरक्षण का यहाँ पर आप लाभ ले सकते हैं, जो यहाँ पर स्थानीय निवासी हैं राज्य के, उन अभ्यर्थियों को यहाँ पर जो है वो आरक्षण का यहाँ पर लाभ ले सकते हैं। और इसके लिए यहाँ पर जो है वो देख लीजिए किस तिथि से यहाँ पर आपका जाति प्रमाण पत्र बना चाहिए। उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस द्वारा निर्धारित प्रपत्र में उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस को अथवा उसके पश्चात अंचलाधिकारी के स्तर से निर्गत स्थानीय निवास प्रमाण पत्र मान्य यहाँ पर होगा, जिसका मानक प्रपत्र जो है वो एट पर धारित है, ठीक है। तो यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र और साथ ही साथ यहाँ पर जो है वो स्थानीय प्रमाण पत्र यहाँ पर आपको जमा करना होगा आरक्षण का लाभ लेने के लिए यहाँ पर, ठीक है। तो ये मेंशन यहाँ पर किया गया है। जाति प्रमाण पत्र की बात करें हम लोग यहाँ पर, ये स्थानीय था, यहाँ पर स्थानीय जो है वो उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के बाद बना होना चाहिए। और यहाँ पर जो है जाति प्रमाण पत्र वो देख लीजिए, अनुमंडल पदाधिकारी के स्तर से दिनांक दो छः दो हज़ार सोलह था, इसके पश्चात निर्गत स्थानीय निवासी प्रमाण पत्र मान्य होगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर ये मान्य होगा, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर जो है वो मेंशन किया गया है कि उन्नीस सात दो हज़ार उन्नीस के पूर्व यहाँ पर अंचलाधिकारी स्तर से निर्गत स्थानीय प्रमाण पत्र जो है वो मान्य नहीं होगा और दो छः दो हज़ार सोलह से के पूर्व से निर्गत स्थानीय प्रमाण पत्र भी जो है वो मान्य नहीं यहाँ पर होगा, ठीक है। तो ये तिथि आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। और जाति प्रमाण पत्र की बात करें हम लोग यहाँ पर, तो जाति प्रमाण पत्र जो है वो पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस अथवा उसके पश्चात अंचलाधिकारी के स्तर से निर्गत जाति प्रमाण पत्र आपका यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। तो ये आप यहाँ पर ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद का आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है तो आप यहाँ पर जो है वो आ, आ, फॉर्म भर सकते हैं, फिलअप कर सकते हैं और आरक्षण का लाभ ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर मेंशन किया गया है जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए, वो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर स्पेलिंग जो है वो आपको कोई डिफरेंट नहीं होना चाहिए, जो फॉर्म में है, जो सर्टिफिकेट में है, वही आपको यहाँ पर भरना होगा, ठीक है। आवेदन पत्र को भरने के पूर्व अभ्यर्थी विज्ञापन एवं विवरणिका को डाउनलोड कर ले तथा विवरणिका की शर्तों के अनुसार आवेदन पत्र में सूचना अंकित यहाँ पर करें। तो जो भी फॉर्म यहाँ पर दिया गया है वो यहाँ पर आपको आ, आ, सभी जो है फिलअप करना है, तभी आप यहाँ पर जो है आपका आवेदन स्वीकार किया जाएगा। ऑनलाइन यहाँ पर आपको जो है ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर करना है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। और परीक्षा का पैटर्न यहाँ पर क्या रहने वाला है वो हम लोग यहाँ पर चलिए देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो देख लीजिए, डेट वगैरह सब कुछ मेंशन यहाँ पर किया गया है। ऑनलाइन आवेदन की तिथि भी यहाँ पर मेंशन की गई है। फोटो सिग्नेचर अपलोड करने का यहाँ पर जो है वो तिथि यहाँ पर मेंशन किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, एडिट करने का जो ऑप्शन है दस पाँच दो हज़ार तेईस से लेकर बारह पाँच दो हज़ार तेईस की मध्य रात्रि तक यहाँ पर कोई भी त्रुटि हुई है तो आप यहाँ पर यहाँ पर जो है वो संशोधन कर सकते हैं। कुछ भी मिस्टेक हुआ है तो करेक्शन यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर देख लीजिए, तीन तिथि यहाँ पर जारी की गई है। रजिस्ट्रेशन जो यहाँ पर फॉर्म भरने की शुरुआत हो रही है वो पाँच चार दो हज़ार तेईस से लेकर चार पाँच दो हज़ार तेईस की मध्य रात्रि तक यहाँ पर फॉर्म भरा जाएगा। परीक्षा जो शुल्क भुगतान होगा, पेमेंट कर सकते हैं वो छः पाँच दो हज़ार तेईस तक कर सकते हैं। फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने की अंतिम तिथि आठ पाँच दो हज़ार तेईस होगा। और मैंने जैसा बताया कि एडिट करने का ऑप्शन दस तारीख से लेकर दस मई से लेकर यहाँ पर जो है वो बारह मई के बीच में आपका यहाँ पर रहने वाला है। एडिट का ऑप्शन यहाँ पर देख लीजिए मेंशन किया गया है, ठीक है। तो आप उसके बाद यहाँ पर परीक्षा शुल्क भी आपको भुगतान करना होगा। परीक्षा का स्वरूप क्या रहेगा वो यहाँ पर देख लीजिए। तो परीक्षा का स्वरूप जो रहेगा वो आपका यहाँ पर सीबीटी मोड में लिया जाएगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड आधारित ये परीक्षा यहाँ पर एग्जामिनेशन ली जाएगी, जिसमें मेंशन यहाँ पर किया गया है कि यहाँ पर आपका नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा, क्योंकि अलग अलग शिफ्टों में एग्जामिनेशन ली जाएगी तो नॉर्मलाइजेशन भी यहाँ पर जो है प्रक्रिया वो फॉलो किया जाएगा। नॉर्मलाइजेशन आपका जो है वो ओवरऑल मार्क्स किया जाएगा। कंप्यूटर आधारित परीक्षा के आधार पर अभ्यर्थियों की मेधा सूची उनके प्राप्तांक के नॉर्मलाइज्ड अंक के आधार पर तैयार किया जाएगा तथा परीक्षा फल प्रकाशन के पश्चात उन्हें नॉर्मलाइज्ड अंक ही दिया जाएगा। तो जो आपका मार्क्स आएगा वो नॉर्मलाइज्ड मार्क्स आएगा जब रिजल्ट जारी किया जाएगा। परीक्षा का जो स्वरूप है वो यहाँ पर देख लीजिए किस प्रकार से यहाँ पर रहने वाला है। परीक्षा एक चरण में आपका यहाँ पर लिया जाएगा। परीक्षा में सभी प्रश्न वस्तुनिष्ठ एवं बहुविकल्पीय उत्तर युक्त होंगे। सभी विषयों के प्रश्न हिंदी एवं अंग्रेजी भाषा में आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो देख लीजिए यहाँ पर मुख्य परीक्षा के लिए दो पेपर होंगे और पहला जो पेपर होगा वो सामान्य ज्ञान एवं हिंदी भाषा की परीक्षा रहेगी सौ अंकों के लिए, और दूसरा जो पेपर रहेगा आपका यहाँ पर वो देख लीजिए परीक्षा जो आपका मेन सब्जेक्ट रहेगा वो 300 अंकों का यहाँ पर जो है वो आपका एग्जामिनेशन लिया जाएगा। प्रश्न पत्र वन में कुल 100 प्रश्न होंगे, 50 प्रश्न सामान्य ज्ञान, 50 प्रश्न हिंदी भाषा से होंगे और प्रत्येक प्रश्न के सही उत्तर के लिए एक अंक दिए जाएंगे। और प्रश्न पत्र दो कुल 150 प्रश्न यहाँ पर आपको दिए जाएंगे, ठीक है, ये यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा। और प्रश्न पत्र दो में यहाँ पर जो है गलत उत्तर के लिए अंकों की कटौती यहाँ पर नहीं किए जाएंगे, यानी कि नेगेटिव मार्किंग यहाँ पर जो है आपका नहीं रहने वाला है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया है, ठीक है। प्रश्न पेपर वन जो होगा यहाँ पर, यानी कि पेपर वन आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा, जिसमें यहाँ पर आपको कम से कम जो है तैंतीस प्रतिशत अंक लाना अनिवार्य होगा, ठीक है। और यहाँ पर पेपर टू आपका जो रहेगा वो स्कोरिंग रहेगा, यहाँ पर ये इसी के आधार पर मेरिट लाना यहाँ पर जो है वो मेरिट बनेगा। और पेपर टू में भी यहाँ पर मेंशन किया गया है कि न्यूनतम अंक 50 प्रतिशत लाना अनिवार्य होगा, तभी आप यहाँ पर जो है वो आ, मेरिट में यहाँ पर आ पाएंगे। और जो एस सी एस टी के अभ्यर्थी होंगे वो उनके लिए 45 प्रतिशत अंक यहाँ पर लाना अनिवार्य होगा, तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया है। भौतिकी विषय के प्रयोगशाला सहायकों के लिए प्रश्न पत्र दो में पेपर टू में 150 प्रश्न भौतिकी विषय से होंगे, ठीक है। रसायन शास्त्र के अभ्यर्थियों के लिए भी 150 प्रश्न होंगे। जीव विज्ञान के जो प्रयोगशाला सहायक के लिए होंगे उनके 75 प्रश्न जो वनस्पति शास्त्र से होगा और 75 प्रश्न जो है वो यहाँ पर जंतु शास्त्र से यहाँ पर शामिल रहेगा। कुल 150 प्रश्न रहेंगे जो जीव विज्ञान के हैं उनके लिए यहाँ पर वनस्पति शास्त्र और यहाँ पर जो है वो पचहत्तर प्रश्न जंतु शास्त्र से आपका यहाँ पर रहेगा। मुख्य परीक्षा का पाठ्यक्रम यहाँ पर देख लीजिए क्या क्या रहने वाला है। हिंदी भाषा ज्ञान से 25 प्रश्न यहाँ पर हिंदी अनुच्छेद पर आधारित प्रश्न रहेंगे और हिंदी व्याकरण पर आधारित जो प्रश्न रहेंगे वो 25 प्रश्न यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इस तरह से यहाँ पर टॉपिक यहाँ पर मेंशन किया गया है, सिलेबस यहाँ पर मेंशन किया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। सामान्य ज्ञान पर आधारित पचास प्रश्न जो आपके रहेंगे वो यहाँ पर किन किन यहाँ पर चीज़ों से रहने वाला है, किस किस टॉपिक से यहाँ पर रहने वाला है वो यहाँ पर मेंशन किया गया है। उस तरह से यहाँ पर सामान्य विज्ञान से यहाँ पर है, रीजनिंग भी थोड़ा बहुत यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर JHARKHAND GK जो है वो उससे भी यहाँ पर संबंधित प्रश्न देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। पेपर टू में यहाँ पर देख लीजिए आप, क्योंकि आपका ये मेन पेपर होगा आपका, ठीक है, डेढ़ सौ प्रश्न रहेंगे यहाँ पर, इसी में मेरिट जो है आपका यहाँ पर वो बनाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जी सिलेबस इसका मेंशन किया गया है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर मेधा सूची में न्यूनतम जो आपको है मार्क्स लाना वो यहाँ पर मेंशन किया गया है कि जनरल के अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर 50 प्रतिशत कम से कम अंक लाना है मेधा सूची में शामिल होने के लिए, मेरिट लिस्ट में शामिल होने के लिए। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति 45 प्रतिशत यहाँ पर जो है वो उनका होना चाहिए। अत्यंत पिछड़ा वर्ग वन ओबीसी वन के लिए यहाँ पर पचास प्रतिशत है, ओबीसी टू के अभ्यर्थियों के लिए पचास प्रतिशत है, आदिम जनजाति के लिए पचास प्रतिशत है और आर्थिक रूप से कमजोर अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पर पचास प्रतिशत है। सिर्फ यहाँ पर कम जो रखा गया है वो अनुसूचित जाति और जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए पैंतालीस प्रतिशत रखा गया है, बाकी सभी को पचास प्रतिशत यहाँ पर अंक कम से कम जो है वो लाने होंगे आपको पेपर टू में।
ठीक है, तभी आप यहाँ पर मेरिट जो है वो आपका यहाँ पर बनेगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर दोस्तों विज्ञापन जारी किया गया है। सिलेबस यहाँ पर नीचे में मेंशन किया गया है, आप सिलेबस को देख सकते हैं। आपकी टॉपिक जो है वो कौन-कौन से कवर होने वाले हैं और सारी यहाँ पर विज्ञापन की जो है वो डिटेल्स यहाँ पर जारी की गई है। तो जो मुख्य बातें थी मैंने सारी ही बातें आपको यहाँ पर डिटेल्स में बता दिए हैं। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको इसमें सारी जानकारी मिल गई होगी। और भी कुछ जानकारी निकल कर सामने आती है तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूँगा यहाँ पर। अगर आपको दोस्तों वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक करिए आप सब, और कुछ डाउट रहता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि मैं आपके कमेंट बॉक्स का आंसर भी यहाँ पर कर सकूँ। ठीक है, तो दोस्तों फिलहाल ये अपडेट्स थी, आगे जो भी अपडेट्स होगी हर अपडेट्स अब तक हम यहाँ पर पहुँचाते रहेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि आपके दोस्त भी जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।